दोस्तों, इस video में हम बताने जा रहे हैं दक्षिणी भारतीय सिनेमा के सुपरस्टार rajanikanth के बारे में, जिन्होंने बाद में हिंदी सिनेमा में भी अपना एक मुकाम बनाया। rajanikanth का जन्म 12 दिसंबर 1950 को बेंगलोर में हुआ था। इनका असली नाम शिवाजी राव गायकवाड़ है। 26 फरवरी 1981 को इनका विवाह लता रंगाचारी से हुआ। इनकी दो बेटियां हैं, सौंदर्या rajanikanth और ऐश्वर्या rajanikanth. भारतीय सिनेमा में इनकी पहचान rajanikanth के नाम से है। इतने बड़े सुपरस्टार बनने के पीछे अभिनेता rajanikanth की कड़ी मेहनत और संघर्षपूर्ण जीवन रहा है। आपको यह जानकर हैरानी होगी कि rajanikanth पहले एक बस कंडक्टर थे। इसके अलावा इन्होंने एक कूली का काम भी किया है। मजदूरी से भी इन्होंने परहेज नहीं किया, परंतु उसके साथ ही rajanikanth एक्टिंग के भी शौकीन थे। rajanikanth ने अपने जीवन के लिए अपने अभिनय को ही अपने भविष्य के रूप में चुना और आज सफलता उनके कदम चूम चुकी है। भारतीय सिनेमा में rajanikanth ने अपना पहला कदम रखा सन 1975 में आई तमिल फिल्म अपूर्वा रागंगाल से। हालांकि इस फिल्म में rajanikanth का ज़्यादा बड़ा रोल नहीं था, लेकिन उनकी अभिनय की कला व काबिलियत इसी फिल्म के माध्यम से निखर कर लोगों के सामने आई। rajanikanth अमिताभ बच्चन को अपना प्रेरणा स्रोत मानते हैं। उन्होंने अमिताभ की कई फिल्मों के तमिल रीमेक में बिल्कुल उन्हीं की तरह अभिनय किया, जिसके कारण वे अमिताभ बच्चन की हिंदी फिल्मों के तमिल रीमेक के लिए रोल मॉडल बन गए। और rajanikanth ने अमिताभ बच्चन की फिल्मों के लगभग 11 तमिल रीमेक में शानदार अभिनय करके दक्षिण भारतीय लोगों के दिलों को जीता। कई साउथ, कन्नड़ व तमिल फिल्में करने के बाद सन 1983 में rajanikanth ने फिल्म अंधा कानून से बॉलीवुड इंडस्ट्री में कदम रखा, जिसमें उन्होंने अमिताभ बच्चन और हेमा मालिनी जैसे कलाकारों के साथ अभिनय किया। यह फिल्म जबरदस्त सुपर हिट रही थी। यहाँ भी उन्होंने अपने अभिनय का शानदार प्रदर्शन किया। फिल्म अंधा कानून उस वर्ष की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनी। हिंदी फिल्मों में rajanikanth ने अंधा कानून, जॉन जॉनी जनार्दन, श्री राघवेंद्र, बेवफाई, रोबोट 2.0 में आदि फिल्मों में काम किया। हिंदी फिल्मों में उन्होंने सन 1985 में रिलीज हुई फिल्म बेवफाई से सबसे बड़ी सफलता हाथ लगी और ये उनकी 101वीं फिल्म थी। इस फिल्म में उन्होंने राजेश खन्ना के अपोजिट एक विलेन का रोल किया था। तमिल सिनेमा के इतिहास में rajanikanth ही एक ऐसे अभिनेता हैं जिनकी फिल्मों ने सबसे अधिक कमाई की है। rajanikanth भारत के सबसे ज़्यादा मेहनताना पाने वाले कलाकारों में से एक हैं। एक्टिंग के अलावा rajanikanth ने प्रोड्यूसर तथा स्क्रीन राइटर का भी काम किया है। rajanikanth एकमात्र भारतीय अभिनेता हैं जिनका वर्णन सीबीएसई पाठ्यक्रम की एक पुस्तक में किया गया है, जिसका टाइटल है from bus conductor to superstar. सन 2014 में rajanikanth ने जब अपना पहला ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट बनाया तो मात्र 24 घंटे में इनके फॉलोअर्स की संख्या 2,10,000 हो गई थी, जो कि इकोनॉमिक टाइम्स की रिपोर्ट के अनुसार भारतीय सेलिब्रिटीज और यहाँ तक कि विश्व के टॉप 10 सेलिब्रिटीज में भी सबसे अधिक थी। अपनी फिल्मों में शानदार अभिनय के लिए rajanikanth को अनेक पुरस्कार व सम्मान दिए गए। अधिकांशतः तमिल फिल्मों में ये सम्मान उन्हें दिए गए, जिसमें पहला Filmfare award for best best Tamil actor उन्हें सन उन्नीस सौ चौरासी में आई तमिल फिल्म नेल्लावानुकु नलल वन के लिए दिया गया। इसके बाद उन्हें तमिल फिल्मों के लिए कई नॉमिनेशंस और तमिलनाडु स्टेट फिल्म अवार्ड्स प्रदान किए गए। इसके अलावा उनके ऑन स्क्रीन व ऑफ स्क्रीन परफॉर्मेंस अर्थात अभिनय व लेखन तथा प्रोडक्शन के लिए सिनेमा एक्सप्रेस तथा फिल्म फैंस एसोसिएशन की ओर से कई पुरस्कार व सम्मान दिए गए। सन उन्नीस सौ चौरासी में तमिलनाडु सरकार की ओर से उन्हें केलेम मनी अवार्ड तथा उन्नीस सौ नवासी में एमजीआर अवार्ड दिया गया। भारत सरकार द्वारा सन 2000 में rajanikanth को पद्म भूषण तथा 2016 में पद्म विभूषण से नवाजा गया। 2007 में उन्हें महाराष्ट्र सरकार द्वारा राजकुमार पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इसके अलावा वर्ष 2010 में फोर्ब्स द्वारा जारी सूची में influential Indian of the year के लिए उनका नाम रखा गया। उसी वर्ष गृह मंत्री पी चिदम्बरम द्वारा एनडीटीवी की ओर से एंटरटेनर ऑफ द ईयर का अवार्ड भी rajanikanth को दिया गया। 2014 में गोवा में आयोजित हुए भारत के 45वें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल में उन्हें Indian film personality of the year के लिए सेनेटरी अवार्ड दिया गया।
हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।